तो आधके हमारी उन्लाइन क्लास में हम आपके सांद बातकित करने जा रहे हैं Power Pivot and Pivot Table में relationship कर लिये तो क्यों जरुद परती जिसको जानी है मेरे पास तीन तेल्स देटा है एक में हमारा sales का देटा है कि उसी तरह से कस्टमर का स्टित यहां पे आईडी दिया हुआ है बाकि नेम एड़ेस लड़ेस इस पे दिया हुआ है अब मुझे पता करना है कि किस कस्टमर में कौन सा पड़ा स्टिति में कितना क्वांटिटी पशेट किया कि समझाया तो इसके लिए मुझे अगर मैं नॉर्मल प्रू चलो तो फिर मुझे यहां पर नेम और वी रूट बगरा लगाना पड़ेगा लेकिन नहीं चाहता हूं मैं चाहता हूं अपने आप पुरा चंसीडर कर ले तो इसके दो तरीके हैं पहला तरीका है एलेंसिप टेबल में कैसे करेंगे आप से छे किजिए जब प्रूबल लगाते हैं तो नीचे सब्सक्रमाइब्स अमने गी और of message प्रूप दो धान तो आपको उसके बार से अपका तो फुर आसको भी सेलेक्ट कीजिए इसपीवेट टेबल में मी जाइए एट जिस प्रेटा तू डेटा मोडल तो हमने दो को क्ट करिया अब आपके में प्रेडर पे आई एक में प्रेडर्स लिए यहां सिल्फ आपका एक्सिवेट हो जाएगा इसे पहले नहीं होगा मैंने इसको स्पुलेक्ट किया तो इसमें आता है नियू पर वे कि गिए विखे से दोनों डेटा के भी प्रश्व क्या है मतलब कि रखाते हैं तो जो लुक अप वैलु होता है तो दोनों यहां आया और select किया कि data model का range range 1 बतले यहां पर क्या होता है range जो रेंज पर इस तरह से consider करता है तो हमने बुला कि range equal to यहां पर PID और range 1 का PID दोनों common है ब्रावर है तो दोनों इस PID से PID के बीट में लिंक हो जाएगा और फिर OK कीजिए और यहाँ close करते अब आप देखेंगे कि पिवर्ट टेबल दिख रहा है इसी के बगल में आपको दिखेगा All All में आपके पास दोन डेटा आ जाएगा तो मैंने यहाँ आया और यहाँ से मैंने name को लिया और यहाँ से मैंने quantity को लिया सुनील जी समझना आया है दुबारा बताओं आ रहा है सर समझना आ रहा है अब माली जी मुझे 30 भी करना है 14 भी करना है तो फिर आपको इसे customer का डेटा है customer का डेटा को select करना है और यहां add this to data model पे click कर देना है फिर relationship पे जाएए new पे आएगा और हमने बोला कि range card CID range 2 card CID ब्रावर है हो गया अब जब मैंने pivot लगाया था तो उसमें हम अपना all के आते हैं हां और यहां जो हमारा customer का city है उसको column में देते हैं नेम को सब्सक्राइब से लग देते हैं कि समझें है हलो कि सब्सक्राइब कर सकते हैं अजया अजया समझें यो रेंजी में add होते रहेगा ना यहां यहां फिर बाहत पर लगाया हुआ है फार्टू का ओडिलीट कि डिलीट करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा मगर सब्सक्राइब एक बार तो लगाना पड़ेगा पाइवट बनाने के लिए फिलहां लगाना पड़ेगा लेकि अगला से उसमें लगाने की ज़रूत नहीं है ठीक है सब्सक्राइब दूसरे सीट में पी आई डी सिंग्जर यूनीक होना चाहिए तो जो जो जिस की को आप असमें रिलेट कर रहे हैं दो में से एक के अंदर ओ यूनीक होना चाहिए अगर दोनों में दूब्लिकेट है तो रिलेजन्सिप आपका नहीं लगेगा कि अगर यह संद्सक्राइब करने क्या यह से बुछ जैसे बोल रहे हों कि फिर प्रॉडक्ट के प्रॉड़क्ट के विप्रम रिलेशिशिफ लगा रहे है ना किसके प्रूड पी आई डी के सो प्रॉड़क्ट बाले सीट पे पीड़ी सिंग्ल टाइन है अग्यू सब्सक् कि जो अगारे और दोनों में से कोई एक यूनीक होना चाहिए सर किसी यह भी मालिजिए कि अगर आईडिया रडिडी अदि अधी अगर लगता तो नहीं लगता तो तो यह दिए इसम्मौज अगया ना सर झाया रहे है अब इसमें बात आती है जिसे कैल्कुलेशन हो गया और बात आती है कि बहुत सारे सीट हो तब क्या करेंगे उतने पीपत लगाने पड़ेगा तो जो पीपत के अंदर जो रिलेशन सीफ है उस छोटे मोटे चीओ के लिए है नॉन कल्कुलेटिव और एक बुसीब के लिए इसका यूज़ कर सकते है जब ज़्यादा चीट हो काल्कुलेशन हो तो हम यूज़ करते हैं पावर पीपत बट पावर पीपत आपके सिस्टम मे यहाद नहीं दिख रहा है तो पावर पीपत कैसे आएगा तो आपको जाना है फाइल में नुबार के आप्शन पे और यहाँ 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 पे आपको क्या बोलते हैं एड इंस में आना है आपको और एड इंस में आने के बाद आपको यहाँ जाना है कॉम एड इंस उसके बाद ओके कीजिए यहां देखे दिखेगा देटा सिंबर फोर एक्सल पावर मैं यहां आपका पावर पीवट पावर पीवट पे क्लिक कीजिए आपको अब फिर्ट समझें और फिर्ट पावर पीवट पाले टैब में आएए मैंज पे क्लिक कीजिए मैंनेज भी क्लिक करेंगे तो यहां पे आपका फुरा से कल्कुलेशन होगा अब देखिए जो शीट हमने पाउर प्रिवर्ट में एड़ किया तो तीनों यहाँ जा रहा है आ रहा है देखिए सिरार मैं इसको डिलीट करेंगे अब बताता हूं से इस तरह से आप करेंगे तो इस तरह का दिखेगा अपका बिंदो इस तरह का फिर एक्सल पर आईए और जितने भी सीट है सारे सीट को वान बाई वान पावर पीवर्ट के अंदर एड़ टू डेटा मोडल आएगा तो बिना पीवर्ट लगाए डेटा को डेटा मोडल में एड़ कर लेगा आपको समझने में असानी हो यहां कुछ भी करेंगे आपको एक्शुल डेटा इस एक्सेट नहीं होगा एक्शुल डेटा जो है वही रहेगा इसके बार हम पुड़क्ट के आते हैं पुड़क्ट को सेलेक्ट किया डेवलर्ट को इस देपर सरी पावर पीवर्ट में गए एड़ टू डेटा मोडल और इसका हम जह दे जते हैं प्रोड़क्ट ऐसे वान बाई वान अगर तीन सीट है चार सीट है पान सीट है दज सीट है उसको इस तरह से आप एड़ करेंगे और यहां पर हमने कर दिया कर दिया कर लिया कर लिया अब हमें क्या करना है कि इसको कि रिलेशन्सिप करना है तो हम जाएंगे डाइग्राम व्यू में और फिर हम यहां यहां प्रोड़क्त को उठाया और पी-डी के ऊपर डाल दिया कर दाल दिया कर आका ओर और फिर यहां हमने CID को उठाया और हमने उठागे डाल दिया CID को तो यहां रेलेशनसिप करना प्रासा आतान हो जाता है अगर आदस टेबल है तो एजली आप रेलेशनसिप कर सकते हैं कि समझगे ज़र कि हलो कि यह सुर्ट सर अब इसको हम यहां से वापस आते हैं डेटर वियू में अब बात करते हैं कैलकुलेट की क्योंकि प्रोड़क में हमारा MRP है तो मैं चाहता हूँ यहां पे MRP आ जाए तो मैंने यहां एक कॉलन पे नेम पे MRP लिखके एंटर मार दिया अब मैं चाहता हूँ कि इस पॉड़क कोर्ड के विहाब पे इसके साड़े MRP यहां पे लुक अप हो जाए तो यहां पे हमने फार्मॉला लगाया रिलेटर का रिलेटर्टर फार्मॉले में हमने बोला कि पॉड़क की MRP हमारे पास पॉड़क की MRP आ जाए अगया सर्थ फिर मुझे चाहिए यहां एमाउंट और एमाउंट में यहां पे हमने बोला कि क्वांटिटी मुल्टिप्लाइ बाई अभी MRP देखेगा यह सेर्स MRP मत लिज़ेगा ठीक है ना पॉड़क्स MRP मत लिज़ेगा आ गया मुझे इस एमाउंट लिज़ेगा कमीशन जाए जी एस्टी आ है आप अथारा परसंट जी एस्टी कलिकुलेट करना तो हमने यहां पर बोला एमाउंट मल्टिप्लाइ बाई अथारा पर अब यहां पर परसंट का सेम्मल नहीं लेता है तो जीरो पॉइंट वान एट कर दीजिए आगया सब्सक्राइब फिर मैं यहां पर टोटल एट करना चाहता हूं तो इस सब्सक्राइब काल्कुलेशन है यहां पर बढ़ी असानी से कर सकते जैसे आप एक्सल सीट पे करते हैं और रिजल्ट यहां देखता रहाएगा कि ब कि आप अधागा कि अगया थे तंब और तंब एक तंब ने समने नहीं नहीं रगाना इसके हां यहां थम ने कर दिया तोटल में अध़ करना ने एमर्स कि अ कि फलाव इस है मापी लिए मांट हो गाएग गदद रखर कर रहा हो और जागा कि एमाउंट प्लाज जी एस प्लाज प्लाज इसे बॉल्क्षीट फॉर्मुले बगला जिसे राउंड का भी लुकप इस लोकप को सारे फॉर्मुले इसमें आप लगा सकते हैं तो यहां पर बहुत सारे फॉर्मुले आपको दिखेंगे लगाने के समझेज़र बहुत सारे फॉर्मुले इसमें इसमाल आप कर सकते हैं इसेक्स से क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर इस सारे फॉर्मुले लिस्ट दिख रहा है जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं है कि अगे उसके बार एजिलास जब फाइनल आपका हो जाए तो प्रिबर टेबल क्लिक कीजिए और निव वरकशीट पर आपका प्रिबर टेबल यहां लग दिया अब इससो बड़ी असानी से आप इसको कर देखते हैं कि एमाउंट जी एस्टी टोटल पर हमने दिया पोड़क्ट वाइस को और हम यहां इसके अब सलाइसर भी सीटर कर सकते हों सलाइसर है मुझे चाहिए इससाख और आ अल करता है सिटी चाहिए नेम चाहिए पोड़क्स नेम चाहिए और अब इसके उपड़ इन स्लाइस है डिफेंट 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 शीज का वो इसमाल करते हैं ठीक है सर्थ अच्पाइब अच्छेए मैं आया श्राइब कर दो कि अच्छिकन नाया से आपको तो अच्छिए आपको अधर लाओ करके अब लेगा नहीं कि अपने से हो रहा है क्योंकि यह बीच में तो सब्सक्राइब लाना है कैसे लाना है सब्सक्राइब सब्सक्राइब लाना है और यहां आपको इस तरह का विंडू आ जाएगा अगया है उसके बाद आपको जितने भी डेटा है सारा डेटा को चलेक्ट करना है और यहां एक करके करके तीनों को एड को डेटा मूदल कर देना है डेटा मता एड करते हैं जो आपका यहां पर मैनेज डेटा है ना पावज भी आई का उसमें तीनों डेटा एड हो जाएगा एड हो गया सब्सक्राइब अब बात आती है कि इसको आपस में रिलेट करें रिलेट कैसे करें तो हों टैब में यहां आपको देखें डिलेगा डाइग्राम दिए देख रहा है कि यह सिर डाइग्राम दिव में जाओ गया जिसने भी टेबल आपने एड किया है वह इस तरह से फॉर्मेट बायरा जैसे इंडर से किसमा आता था उसके बाद आपको में डेटा को रखना है में डेटा पर यहां जी सर अभी इसका फिल्द इसे मालेजिए इस इसके पी इडि पर डॉप कर देना इसका पी आईडि अधा के इस पर डॉप कर देना और विजह चीशतों भी इस पर आपको रखने से डॉप करते जाना है और रिलेसे जो खिल्द होगा जहां बताएगा कि यह तोनी इस तरह रहे हैं यहां से रिएस नहीं है तुप लिख आपने नेता पर आई आप मांगे के मुझे हमारे से साथ मुझे मार्की लेकर आना है मैं नॉर्मल एक्साइट पर वी लुक अब से लेकर आता ऐसे मुझे यहां लेकर आना है तो एक्सल पर वी लुक अप होता है यहां होता है रिलेटेड में आपको जब उसका पूरी डेटा जाएगी उसके बाद आप मल्टिप्लाई वगर डिवाई वगर जो जैसे करते हो जैसे कर सकते हो जो आपकी कैलेशन फाइनल हो जाए डैन अगें पीबटेबल पर क्लिक लाएगा एक नई चीट पर पिबट लगा देगा उसके बाद तीनों चीज़ से इसके बाद तक प्रिवट कैसे लगाना आए ठीक है तो आपको आता है ठीक है ठीक ठीक या तो इसकी प्रैक्टिस चीजिए ठीक है तो हमने अभी पिछले जो है पांच्छे क्लासिज में छ अगला तौपिक है वह तौपिक है फर्मूला का है ठीक है और जैसा हमने आपको बोला हुआ है कि जब भी हम कोई इंपोर्टेंट टॉपिक आपको स्थाएंगे तो उसके आपको उसका वीडियो रिकॉर्डिंग बेजेंगे तो अधीज है आपको हम एक दो देर दो घंटे का हम वीडियो आपको देज रहे हैं हुआ है कि एक दो आपकों कि हम आपको आपको आप जी या दो घंटे का एक वीडियो है जिसमें मैंने फॉर्मूला समझाया हुआ है ए वीडियो मैं सुनील जी आपको फॉर्वर्ड कर दिया हूँ और सुरेंदर जी मैं आपको भी कर देता हूँ आप नराज में दोईए इस वीडियो को आप देखने है ठीक है